नमस्कार, मैं रेणुका तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो घर में अगर आपके ज़्यादा पके केले हैं और आप उन्हें फेंकना चाहते हो तो उन्हें आप फेंको मत। तो आज मैं उन्हीं केलों से आपको बहुत ही टेस्टी सी एक रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ, जिसे आप नाश्ते में बना के सबको सर्व कर सकते हो। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका बैटर बनाना है। तो उसके लिए हमें एक बाउल लेना है और इसमें हमें आधा कप बेसन डालना है। फिर हमें इसमें दो चम्मच बारीक सूजी डालनी है। फिर हमें इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डालना है। फिर इसमें एक चम्मच चावल का आटा डालना है। फिर इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालनी है। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कट हुई हरी मिर्च डालनी है। तो आप यहाँ लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटो डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें आधा कप बारीक कट किए हुए हरी धनिया डालनी है। फिर आखिर में अभी हमें इसमें एक कप पके हुए केले का पल्प डालना है। तो मैंने यहाँ दो पके हुए केले लेके उन्हें अच्छी तरह से स्मैश किया था। तो अभी हमें इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है और इस रेसिपी के लिए ये बैटर बना लेना है। तो हमें इसका ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है, थोड़ा गाढ़ा ही बनाना है। तो जिस तरह से हम पकौड़े बनाते हैं तो उसी तरह ही हमें ये बैटर बना लेना है। फिर ये बैटर बनाने के बाद अभी हमें इस बैटर को पाँच मिनट तक के लिए ऐसे ही रहने देना है। फिर ये रेसिपी बनाने के लिए हमें गैस पे एक तवा रखना है और उसके ऊपर हमें चम्मच से अच्छी तरह से तेल लगा लेना है और इस बैटर के इस तवे के ऊपर हमें थालीपीठ डालने हैं।
तो आप इसी बैटर का इस्तेमाल करके इसके पकौड़े भी बना सकते हो, नहीं तो आप इसे अप्पे भी बना सकते हो। फिर तवे के ऊपर एक थाली पे डालने के बाद उसके ऊपर हमें गार्निशिंग करनी है, तो उसके लिए मैंने यहाँ काले तिल लिए हैं। तो आप यहाँ सफ़ेद तिल भी ले सकते हो, नहीं तो राई भी ले सकते हो, नहीं तो आप इसके ऊपर बारीक कट किए हुए हरी धनिया भी डाल सकते हो। तो अभी हमें इसके ऊपर अच्छी तरह से एक काले तिल डाल देने हैं और फिर उसके ऊपर हमें चम्मच से तेल डालना है। और इस थालीपीठ को अभी हमें दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो एक तरफ से फ्राई होने के बाद ये थालीपीठ को अभी हमें चम्मच से पलट देना है और दूसरी तरफ से भी अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो हमें इसी तरह ही ये थालीपीठ दोनों तरफ से अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो अभी यहाँ ये थालीपीठ अच्छी तरह से पक चुका है, अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। फिर हमें इसके पीसेस करने हैं, तो उसके लिए मैंने यहाँ एक चाकू लिया है। तो आप इस थालीपीठ को गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ, चाय के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो, नहीं तो आप सिर्फ चाय और कॉफ़ी के साथ नाश्ते में सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.